इस वीडियो में हम लोग देखने वाले commercial method Aldehyde बनाने का। अब देखो सिंपल सा ये जो रिएक्शन होता है, इसमें हम लोग एक बार पहले chlorination करते हैं Toluene का और नेक्स्ट उसका Hydrolysis करके उसको Aldehyde में कन्वर्ट कर देते हैं। तो बेसिकली commercial method इसलिए लिखा हुआ है कि नॉर्मली इंडस्ट्रीज़ वगैरह में ये यूज़ होता है। तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो it is done by the, मैंने जैसे बोला कि पहले इसका हम लोग क्या करते हैं, chlorination करते हैं, किसका, Toluene का, और उसके बाद उसी को Hydrolysis से फॉलो करते हैं। तो पहले Toluene का chlorination करेंगे, उसके बाद हम लोग उसको प्रोसीड करेंगे किससे, Hydrolysis से। तो यहाँ पे देखो जैसे मैंने लिखा है it is done by the chlorination of side chain followed by hydrolysis, ठीक है। तो पहले साइड चेन का chlorination होगा, उसके बाद उसका Hydrolysis करने पे हमको, ठीक है, ये मिल जाएगा। किसका करना है, Toluene का। तो अब जैसे अगर मैं रिएक्शन की बात करूं बेसिकली, तो देखो रिएक्शन में क्या होगा इसके, सिंपल सा देखो यहाँ पे Toluene लिया गया है, यहाँ पे सी एल टू मैंने ऐड किया, chlorination हमको पता है किसके प्रेजेंस में होता है। अब chlorination जैसे ही ऐड किया तो यहाँ से दोनों क्लोरीन ने क्या किया, Toluene के दो हाइड्रोजन को रिप्लेस करके एच टू में कन्वर्ट कर दिया। अब जब इसमें तुम वाटर ऐड करोगे तो वापस से दो हाइड्रोजन वाटर के दोनों क्लोरीन को बाहर निकाल के उसको सी एल टू में, टू एच सी एल में कन्वर्ट कर देंगे, और बचा ऑक्सीजन जो है वो कार्बन के दोनों बॉन्ड पे जाके अटैच हो जाएगा। तो जो हमारे पास प्रोडक्ट बन रहा है फाइनली वो देखो बेंजल्डिहाइड बन रहा है। तो इस प्रोसेस से हमको नॉर्मली बेंजल्डिहाइड का commercial method है एक बेंजल्डिहाइड बनाने का, जैसा कि मैंने बोला इंडस्ट्रीज़ वगैरह में यूज़ करते हैं ज़्यादा करके। तो बहुत बार एग्ज़ाम्स वगैरह में पूछता है commercial method Aldehyde फॉर्म करने का, तो by the chlorination and hydrolysis of toluene, इससे हम लोग नॉर्मली ये बेंजल्डिहाइड फॉर्म कर सकते हैं या कोई भी Aldehyde प्रोडक्ट बना सकते हैं इस method से।